कैसे हैं? बिल्कुल ठीक होंगे। चलिए आज के वीडियो में, इस वीडियो में आप सभी को वर्ण वर्ण से संबंधित जो भी क्वेश्चन Biharboard में मैट्रिक परीक्षा इस बार में पूछने वाला है, और भी जो ये आपका जो भी और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें हिंदी क्वेश्चन जो आने वाले हैं वैसा मैंने ढूंढ कर रखा है, ठीक है। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है पहला क्वेश्चन वर्ण से संबंधित पहला क्वेश्चन कह रहा है क्या कि वर्णों के समूह को क्या कहा जाता है। वर्णों के समूह को क्या कहा जाता है बाबू? वर्णों के समूह को वर्णमाला कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्णमाला। यानी कि ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा? डी। अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर दो नंबर के देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है मुंह से बोले जाने वाले स्वर वर्णों को क्या कहते हैं। मुंह से बोले जाने वाले स्वर वर्णों को क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है निर्नुनासिक, अनुनासिक, विसर्ग और स्पर्श। तो बाबू याद रहेंगे पहला क्वेश्चन का फिर से सुनिए क्वेश्चन, मुंह से बोलने वाले स्वर वर्णों को क्या कहते हैं? निर्नुनासिक, अनुनासिक, विसर्ग या फिर स्पर्श व्यंजन, क्या कहते हैं? जवाब जरूर दीजिएगा मेरे भाई, कमेंट्स में आंसर जरूर लिखिएगा। तो बाबू क्या होगा इसका आंसर? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो क्या होगा इसका आंसर? निर्नुनासिक। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है क्या, भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं? भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है वर्ण, दूसरा ऑप्शन है शब्द, तीसरा ऑप्शन है विचार और चौथा ऑप्शन है भाषा। फिर से समझेंगे, भाषा की सबसे छोटी इकाई को बाबू वर्ण का कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण। यानी कि हम लोग का पहला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। यानी कि भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। अगला क्वेश्चन, अनुस्वार और विसर्ग को क्या कहा जाता है? अनुस्वार और विसर्ग को क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है अयोगवाह, दूसरा ऑप्शन है शब्द, तीसरा ऑप्शन है पहला ऑप्शन है व्यंजन, दूसरा ऑप्शन है शब्द और तीसरा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी अयोगवाह और option number D, option number D दिया है वर्णमाला। क्या दिया है? वर्णमाला। जवाब क्या होगा इसका बाबू? जवाब होगा अयोगवाह। क्या होगा? अयोगवाह। क्या होगा? अयोगवाह। यानी कि हम लोग को वर्ण अनुस्वार और विसर्ग को क्या कहता है? अयोगवाह कहता है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है हिंदी में वर्णों की कुल संख्या कितनी है? तो बाबू अलग अलग जो व्याकरण के जो व्याकरण लिखने वाले हैं अपना अपना मत दिए हैं। तो जैसे कि नलिन विलोचन शर्मा है, ठीक है, नलिन विलोचन शर्मा जी कुछ और दिए हैं, और भी जो भी व्याकरण जो लिखे हुए हैं उनका सबका अपना अपना मत है, सब लोग अपने अपने मत से दिए हुए हैं, ठीक है। तो बाबू ध्यान देंगे एक चीज़ को आप लोग, जब जो भी व्याकरण के जो लिखने वाले हैं वो सब लोग अपने अपने भाषा में लिखे हुए हैं। कुछ लोग बताए हैं कि हिंदी वर्णों में, हिंदी वर्ण, हिंदी में वर्णों की कुल संख्या चौवालीस बताए हैं, तो कोई बावन बताए, यानी कि सबको ही अपना अपना मत दिए हुए हैं, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है बाबू, बिल्कुल समझ में कि उन्होंने कोई चौवालीस बताया तो कोई छियालीस बताया है तो कोई बावन बताया है, ठीक है बाबू, घबराना नहीं है, ठीक है। तो हम लोग का इसमें सही जवाब होगा, ना ही इसमें छियालीस दिख रहा है, ना ही चालीस से बावन दिख रहा है, ना छियालीस दिख रहा है, ना चौवालीस दिख रहा है, चौवालीस है, यानी कि ऑप्शन नंबर हम लोग का बी होगा सही जवाब। ऑप्शन नंबर बी हम लोग क्या होगा सही। अगला क्वेश्चन, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, यानी कि हिंदी में वर्ण कितने प्रकार के होते हैं बाबू? तो वर्ण होते हैं बाबू, पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और चौथा ऑप्शन है दस। कितने प्रकार के होते हैं बाबू? कितने होते हैं भाई? जरूर बिल्कुल याद होगा आप सभी को, कितने प्रकार के होते हैं बाबू वर्ण। वर्ण हमारा बाबू कितना होता है? दो प्रकार का होता है वर्ण, यानी कि स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या, अगला क्वेश्चन कह रहा है स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी सत्रह और ऑप्शन डी इक्कीस। जवाब क्या होगा बाबू? जरूर जवाब दीजिएगा। स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? तो स्वर वर्णों की संख्या ग्यारह है। कितनी है? ग्यारह है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित निम्नांकित में महाप्राण अघोष वर्ण कौन है? बाबू अल्प महाप्राण, अल्पप्राण और एगो महाप्राण दू गो होता है। तो कह रहा है निम्नांकित में महाप्राण अघोष वर्ण कौन है? पहला ऑप्शन है च, दूसरा ऑप्शन है छ, तीसरा ऑप्शन है घ और चौथा ऑप्शन यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो दिया है यह दिया है। क्या दिया है? यह दिया है। तो याद रखिएगा बाबू, स्वर तंत्री के आधार पर, स्वर तंत्री के आधार पर वर्ण को दो भागों में बांटा गया है। एक होता है घोष वर्ण और एक होता है अघोष वर्ण, यानी कि जिसको उच्चारण करने में स्वर तंत्री आपस में जब झनकार उत्पन्न करेगा तो उसको हम कहते हैं घोष वर्ण, और जिसमें झनकार उत्पन्न ना हो उसको कहते हैं अघोष वर्ण। ठीक है, यानी कि इस हो जाएगा कोई दिक्कत झन, जिसमें झन जैसे मान झनकार उत्पन्न करता है कौन कौन है, जैसे है ये सभी स्वर होता है, सभी स्वर होता है तो ये होता है अघोष वर्ण। क्या होता है बाबू? चलिए, तो सभी स्वर अघोष में कह रहा है कि निम्नांकित महाप्राण, महाप्राण की बात कर रहा है बाबू, तो महाप्राण कौन कौन होता है? तो बाबू बाह्य प्रयत्न के अनुसार वर्ण को दो भागों में बांटा गया है व्यंजन वर्ण को, एक होता है अल्प महाप्राण, एक होता है महा, एक होता है दूसरा महाप्राण। अल्प प्राण और क्या होता है महाप्राण। तो महाप्राण की बात कर रहा है तो महाप्राण में बाबू याद रखेंगे, महाप्राण जो होता है जिसमें अल्प प्राण होता है, जिसमें मात्रा श्वास की मात्रा हो जाती है कम लगता है, उच्चारण में कम लगता है, जैसे कि अजय में ज़्यादा लगता है वो होता है महाप्राण। तो जैसे कि बाबू चौथा, चौथा, दूसरा, चौथा, ये सभी और जो उष्म वर्ण होते हैं वो होता है महाप्राण। तो बाबू दूसरा वर्ण है, तो में देखिए तो में दूसरा कौन है, दूसरा कौन है इसमें, तो दूसरा है बाबू, दूसरा है हम लोग का ऑप्शन नंबर बी छः। क्या जवाब होगा इसका सही जवाब? छः। आठ नंबर का सही जवाब क्या होगा? छः। अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है।
अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या, कह रहा है क्या, कह रहा है किस वर्ण का उच्चारण कंठ एवं तालु के सहयोग से होता है? किस वर्ण का उच्चारण कंठ एवं तालु के सहयोग से होता है? पहला ऑप्शन है म, दूसरा ऑप्शन है ख, तीसरा ऑप्शन दिया है ए और चौथा ऑप्शन दिया है च। जवाब दीजिएगा बाबू, कंठ और तालु, कंठ और तालु से किसका उच्चारण होता है? तो बाबू कंठ और तालु से म ए का उच्चारण होता है। किसका उच्चारण होता है? ए का। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन समझेंगे क्या कह रहा है, ध्यान ध्यान देंगे बाबू, जो कह रहा है कंठ और उच्चारण, कंठ और तालु, तो कंठ और तालु से जब उच्चारण होता है तो उसको कंठ तालव्य वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? कंठ तालव्य वर्ण में। इसमें आता है ए और ए दोनों जो होता है कंठ तालव्य वर्ण होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है किस वर्ण का उच्चारण कंठ और ओष्ठ दोनों से होता है? कंठ और ओष्ठ दोनों के सहयोग से होता है। ऑप्शन ए कंठ और ओष्ठ, कंठ और ओ और ओ, कंठ और ओष्ठ किस वर्ण का उच्चारण? ओ, ओ है पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है ब है, बी ऑप्शन है फ, घ, उसके बाद ऑप्शन ए है। तो क्या हो कंठ और ओष्ठ, तो बाबू कंठ और ओष्ठ का जो वर्ण से उच्चारण होता है वो कंठोष्ठ वर्ण कहते हैं। ओ, ओ जो होता है बाबू पहला हम लोग का दस का जो पहला होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। दस का आंसर क्या होगा हम लोग का? ऑप्शन नंबर ए। पहला सही जवाब क्या होगा? ओ। ठीक है, यानी किस कंठ और ओष्ठ के उच्चारण से होता है, ओ, ओ का उच्चारण होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस देखिए कह रहा है क्या, हिंदी वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में वर्णों को कितने भागों में बांटा गया है? हिंदी वर्णमाला में वर्णों को कितने भागों में बांटा गया है? और पहला ऑप्शन है एक, दूसरा ऑप्शन है दो, तीसरा ऑप्शन तीन और चौथा ऑप्शन चार दिया है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए में एक दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दो दिया है, ऑप्शन नंबर सी में तीन दिया है और ऑप्शन नंबर डी में चार दिया है। तो हिंदी वर्णमाला में बाबू वर्णों को दो भागों में बांटा गया। कितने भागों में? दो भागों में, यानी कि स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। क्लियर सही समझ में आ रहा होगा? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। आप वीडियो को शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मुझे भी मनोबल मिलेगी और भी बहुत सारी वीडियो बनाने में। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है क्या, बारह नंबर, छ और तालाबे सौ वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? छ और तालाबे सौ वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? देखेंगे ऑप्शन, पहला ऑप्शन है ओष्ठ, दूसरा है नासिका, तीसरा ऑप्शन यानी सी में दिया है तालु और ऑप्शन नंबर डी में दिया है दंतोष्ठ। कौन सा दिया है ऑप्शन नंबर डी में? दंतोष्ठ वर्ण। क्या सही जवाब होगा बाबू? छ और तालाबे सौ, छ और तो तालाबे सौ, यानी कि एकदम बिल्कुल तालाबे सौ नाम से ही आ जा रहा है, तालाबे सौ। जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, आप सही में पकड़ लिए होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सही सही जवाब होगा तालु। क्या होगा सही जवाब? तालु। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग।
कह रहा है ऑप्शन नंबर अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है म का उच्चारण स्थान क्या है? म का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन, ऑप्शन ए में दिया है दंत, बी में दिया है कंठ तालव्य, सी में दिया है नासिका और डी में दिया है मूर्धा। म का उच्चारण स्थान क्या होता है बाबू? हर्षौ, दीर्घौ और पवर्ग, इस सबका जो उच्चारण होता है, म का उच्चारण स्थान क्या है? प फ ब भ म, म का उच्चारण स्थान इसका होना चाहिए नसिका होना चाहिए, यानी कि हम लोग का सही जवाब होगा अनुनासिक वर्ण कहते हैं, इसका उच्चारण स्थान क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन, अ का उच्चारण स्थान क्या है? अ का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन है कंठ, बी ऑप्शन में दिया है ओष्ठ और सी ऑप्शन दिया है कंठ तालव्य और डी ऑप्शन में दिया है मूर्धा। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब आप बताएंगे, आप आपका कमेंट्स में आंसर जरूर लिखेंगे। तो इसका अ का उच्चारण होता है बाबू कंठ से होता है। अ कह देखिए ना, अ कंठ कहाँ से आता है? कंठ से। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है क्या, ल का उच्चारण स्थान क्या है? ल का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दंत, दूसरा ऑप्शन ओष्ठ, तीसरा ऑप्शन दिया है कर्ण तालव्य और चौथा ऑप्शन यानी ऑप्शन नंबर डी दिया है मूर्धा। ल का उच्चारण स्थान क्या है? क्या होगा वो? ल ल ल ल दांत। क्या होगा? दंत होगा। क्या होगा? दंत, यानी कि इस-, इसका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला सोलह नंबर कह रहा है क्या, न का उच्चारण स्थान क्या है? न का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दिया है दंत, दूसरा ऑप्शन दिया है नासिका और तीसरा ऑप्शन दिया है कर्ण तालव्य और चौथा ऑप्शन दिया है मूर्धा। जवाब क्या होगा मेरे बाबू, मेरे भाई लोग, क्या जवाब होगा बाबू? जवाब क्या होगा? यानी कि हम लोग का ऑप्शन नंबर बी सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, दीर्घऊ का उच्चारण स्थान क्या है? दीर्घऊ का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दंत, दूसरा ऑप्शन दिया है ओष्ठ, तीसरा ऑप्शन यानी सी दिया है कर्ण तालव्य और चौथा ऑप्शन डी दिया है मूर्धा। तो उ, उ का उच्चारण स्थान कहाँ से आता है बाबू? उ दीर्घऊ, दीर्घऊ, उ, उ कहाँ से आता है? तो दीर्घऊ, इसका बाबू होगा सही जवाब ओष्ठ। सही जवाब क्या होगा? ओष्ठ, यानी कि दीर्घ उच्चारण का उ ओष्ठ, उ उ कह के देखिए ना उ, तो क्या होगा सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है र का उच्चारण स्थान क्या है? र का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दिया है दंत, दूसरा ऑप्शन दिया है ओष्ठ, तीसरा ऑप्शन दिया है कर्ण तालव्य और चौथा ऑप्शन दिया है मूर्धा। सही जवाब बताएंगे, सही जवाब क्या होगा? पहला ऑप्शन दिया है र का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दिया है दंत, दूसरा ऑप्शन ओष्ठ और तीसरा ऑप्शन कंठ तालव्य और चौथा ऑप्शन दिया है मूर्धा। र कहाँ से आ रहा है? मूर्धा से आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? मूर्धा से, यानी कि सही जवाब क्या होगा? मूर्धा। चलिए अगला क्वेश्चन, हर्षई और दीर्घई वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? हर्षई और दीर्घई वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन नंबर पहला ऑप्शन दिया है ओष्ठ्य, दूसरा ऑप्शन नासिका, तीसरा ऑप्शन तालु और चौथा ऑप्शन दिया है दंतोष्ठ्य। सही जवाब बताएंगे। दीर्घई, हर्षई और दीर्घई के वर्ण का उच्चारण स्थान क्या होना चाहिए? आप कमेंट्स में आंसर जरूर लिखेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इसका आंसर देखा जाए पहले, फिर अगला क्वेश्चन पर चला जाएगा। ओष्ठ, नासिका, तालु, दंतोष्ठ्य, सही जवाब बताएंगे। सही जवाब दीर्घई और हर्षई और दीर्घई का उच्चारण स्थान क्या है? हर्षई का तालु का होना चाहिए, तालु। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। बीस नंबर, बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, ए ऐ का उच्चारण स्थान क्या है? ए ऐ को उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन नंबर ए कंठ प्लस तालु, कंठ प्लस तालु। दूसरा ऑप्शन है ओष्ठ प्लस दंत। तीसरा ऑप्शन दिया है कंठ तालव्य, कंठ तालव्य और चौथा ऑप्शन दिया है मूर्धा। याद रखिएगा बाबू, कंठ प्लस तालु इसका आंसर होगा, कंठ तालव्य हो सकता है। देखिए कह रहे उच्चारण स्थान क्या है, उच्चारण स्थान का नाम बत नहीं पूछ रहा है, बल्कि ये पूछ रहा है कि उच्चारण स्थान क्या है। तो बाबू सही जवाब होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर ए कंठ प्लस तालु। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प और व का उच्चारण स्थान बताना है। प और व का उच्चारण स्थान क्या है? प और व का ऑप्शन इसका है, पहला ऑप्शन है दंत प्लस ओष्ठ, दूसरा ऑप्शन है नासिका, तीसरा ऑप्शन कंठ प्लस तालु प्लस दंत और चौथा ऑप्शन है ओष्ठ प्लस नासिका। ठीक है, सही जवाब बताएंगे। सही जवाब प और व का उच्चारण स्थान बताना है। तो प और व का उच्चारण स्थान बाबू होगा प व, दंत प्लस ओष्ठ, दांत और ओठ के मिलने से ही जो हो रहा है तो इसको दंतोष्ठ वर्ण कहा जाता है। नाम में अगर आएगा तो पूछा क्या नाम है तो दंतोष्ठ वर्ण क्या होगा, लेकिन इसका में बिल्कुल लिखा हुआ है तो क्या होगा सही जवाब? दंत प्लस ओष्ठ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, घ का उच्चारण स्थान क्या है? घ का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन मूर्धा, पहला ऑप्शन दिया है मूर्धा, दूसरा ऑप्शन दिया है ऑप्शन नंबर दो दिया है बी, ऑप्शन बी में दिया है कंठ, ऑप्शन सी में दिया है दंत और ऑप्शन डी में दिया है नासिका। जब आप देंगे घ का उच्चारण स्थान आपसे पूछा जा रहा है, घ का उच्चारण स्थान बताएंगे, गेस करेंगे कुछ, अब आप कमेंट्स में आंसर जरूर लिखिएगा। घ का उच्चारण स्थान बताना है। पहला ऑप्शन दिया है मूर्धा, दूसरा ऑप्शन कंठ, तीसरा ऑप्शन दंत और चौथा ऑप्शन दिया है ऑप्शन नंबर डी में दिया है नासिका। सही जवाब क्या होगा? जवाब देंगे। सही जवाब क्या होना चाहिए? सही जवाब घ का उच्चारण स्थान बाबू घ कंठ क्या होना चाहिए? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, दीर्घऊ का उच्चारण स्थान बताना है। दीर्घऊ का उच्चारण स्थान क्या है? तो दीर्घऊ का उच्चारण स्थान बाबू पहला ऑप्शन दिया ओष्ठ, हर्षऊ, सॉरी सॉरी बाबू, हर्षऊ का उच्चारण स्थान पूछा जा रहा है आपसे। हर्षऊ का उच्चारण स्थान क्या है? ओष्ठ है कि दंत है कि कंठ है कि तालु है? जवाब देंगे आप, बिल्कुल जवाब दे सकते हैं, बिल्कुल जवाब दे सकते हैं। हर्षऊ ऊ ऊ ऊ किससे आ रहा है? कह के देखिए, ऊ किससे आ रहा है? जवाब बिल्कुल जवाब देंगे आप, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है क्या, चौबीस नंबर, विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? विसर्ग ह कह प कहते हैं कि नहीं, तो क्या जवाब जवाब होगा? तालु होगा या दंतोष्ठ होगा या फिर मुर्दा होगा कि कंठ होगा? सही जवाब आप बताएंगे, सही जवाब क्या होगा? तो मेरे भाई सही जवाब होगा आपका तालु प्लस विसर्ग का सही जवाब, विसर्ग का उच्चारण स्थान बाबू अह कहाँ से आता है? कंठ से आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? यानी कि हम लोग का ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन, क का, क वर्ण का उच्चारण स्थान बताना है। क वर्ण का उच्चारण स्थान बताना है। क वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन दिया है दंत, दूसरा यानी ऑप्शन नंबर बी में तालु, ऑप्शन नंबर सी में नासिका और ऑप्शन नंबर डी में क्या है? कंठ है। क्या दिया है? कंठ दिया है। सही जवाब होगा क्या बताएंगे आप? बिल्कुल बता सकते हैं। सही जवाब क्या होगा? क वर्ण का उच्चारण स्थान क, क के देखिए ना मेरे भाई, क, क्या सही जवाब होगा? कंठ। क्या होगा? कंठ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। अगला क्वेश्चन छब्बीस नंबर, मूर्धन्य स का उच्चारण स्थान क्या है? तो बिल्कुल मूर्धन्य स तो कहाँ से आ रहा है? मूर्धा से आ रहा है। बिल्कुल सही जवाब होगा क्या इसका? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब क्या होगा? मूर्धा। अगला क्वेश्चन, च वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? च वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? पहला ऑप्शन तालु दिया है, दूसरा ऑप्शन ओष्ठ दिया है, तीसरा ऑप्शन नासिका दिया है और चौथा ऑप्शन दिया है कंठ। क्या दिया है? कंठ। सही जवाब क्या होगा? च। च वर्ण का उच्चारण स्थान बताना है। च वर्ण का उच्चारण स्थान च कहाँ से आ रहा है बाबू? सॉरी, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, च वर्ण का उच्चारण स्थान, च वर्ण का उच्चारण स्थान बाबू होता है च, कहाँ से है? कहाँ से आ रहा है बाबू? च वर्ण का उच्चारण स्थान होगा क्या होगा? तो, तो च, यानी कि कहाँ से आ रहा है? तालु से, यानी कि पहला सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। च वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? तो बाबू क्या है? तालु है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, दीर्घई वर्ण है, ह्रस्व स्वर है या फिर दीर्घ स्वर है या अंतस्थ स्वर है, अंतस्थ व्यंजन है या फिर उष्म व्यंजन है। ह्रस्वई दीर्घई, तो बाबू क्या कहते हैं इसको? दीर्घई कहते हैं ना। तो सही जवाब क्या होगा? अट्ठाईस, ऑप्शन सही जवाब क्या होगा अट्ठाईस का? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, अंतस्थ व्यंजन या फिर उष्म व्यंजन, यानी सही जवाब हम लोगों का होगा क्या? दीर्घ स्वर। क्या होगा सही जवाब? दीर्घ स्वर। अगला क्वेश्चन उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस देखा जाए क्या कह रहा है? कह रहा है क्वेश्चन नंबर उनतीस, द का उच्चारण स्थान क्या है? मेरे भाई समझ में बिल्कुल आ रहा होगा, आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे ताकि मेरा भी मनोबल बढ़ेगा और ये वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, द का उच्चारण स्थान क्या है? द का, द का उच्चारण स्थान बताना है। तो बाबू क्या होगा? कंठ होगा कि तालु होगा कि दंत होगा कि मूर्धा होगा? सही जवाब देंगे आप। सही जवाब द, द कहाँ से आ रहा है बाबू? दंत से। कहाँ से आ रहा है? यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही जवाब। अगला क्वेश्चन, व्यंजनों के अंत में हलंत लगने पर, क्वेश्चन कर रहा है व्यंजनों के अंत में हलंत, हलंत लगने पर उसका मान होता है, उसका मान क्या हो जाता है? उसका मान क्या होता है बताना है। उसका मान हो जाता है, क्या होता है? ये क्वेश्चन 2020 में पूछा हुआ है। आधा होता है, हलंत से आधा होता है कि चौथाई होता है कि तिहाई होता है कि संपूर्ण रहता है, क्या होता है? हलंत लगाते हैं तो आधा होता है, क्या होता है? आधा। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आधा होता है। अगला क्वेश्चन, अंगा का उच्चारण स्थान क्या है? अंगा का उच्चारण स्थान क्या है? अंगा का उच्चारण स्थान, ये भी 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अंगा का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है कि तालु है कि मूर्धा है कि दंत है, क्या है? सही जवाब बताएंगे। अंग, अंग बोल के देखिए, अंग कंठ होगा। क्या सही जवाब होगा? कंठ। अगला क्वेश्चन, भ का उच्चारण स्थान क्या है? भ का उच्चारण स्थान क्या है? ओष्ठ है कि तालु है कि मूर्धा है कि दंत है? ऑप्शन नंबर ए में ओष्ठ दिया है, ऑप्शन नंबर बी में तालु, ऑप्शन नंबर सी में मूर्धा और ऑप्शन नंबर डी में दंत दिया है। क्या दिया है? दंत। आप सही जवाब बताएंगे। भ का उच्चारण स्थान क्या है? भ का उच्चारण स्थान क्या है? ये भी 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। भ का उच्चारण स्थान होगा बाबू आपका भ, भ, भ यानी क्या होगा? सही जवाब ऑप्शन नंबर ए मूर्धा, ए सॉरी ऑप्शन नंबर ए ओष्ठ होगा। क्या होगा? ओष्ठ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 33 नंबर, ग का उच्चारण स्थान बताना है। ग का उच्चारण स्थान क्या है? अगला ग का उच्चारण स्थान क्या है? ठीक है, बिल्कुल सही समझ, समझ में आ रहा होगा। ग का उच्चारण स्थान बताना है। ग ऑप्शन नंबर ए में तालु दिया है, ऑप्शन नंबर बी में मूर्धा दिया है और ऑप्शन नंबर डी में कंठ दिया है और ऑप्शन नंबर डी में ओष्ठ दिया है। क्या दिया है? ओष्ठ दिया है। तो आप सही जवाब बताएंगे। 2021 में पूछा हुआ है ग का उच्चारण स्थान क्या है। तो ग का उच्चारण स्थान क्या है बाबू? सही जवाब क्या? ग कंठ। क्या होगा सही जवाब? ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन, व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? व्यंजन बाबू व्यंजन होते हैं हमारे एक प्रकार के, दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के, कितने प्रकार के होते हैं व्यंजन बाबू? तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है, पहला होता है स्पर्श व्यंजन, दूसरा होता है ऊष्म व्यंजन और तीसरा होता है अंतस्थ व्यंजन। यानी कि स्प-, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और क्या होता है उष्म व्यंजन। यानी कि हम लोग का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन चौंतीस हो गया, पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखा जाए क्या कह रहा है। चौंतीस क्वेश्चन है, ठीक है। बस इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट और भी क्वेश्चन लेकर के। तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद। और हाँ, जाने से पहले आप सभी के लिए एक होमवर्क है जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछने वाला है, इस बार पूछेगा, जरूर पूछेगा इस बार। सही जवाब आप जरूर कर लीजिएगा इसका जवाब। देखिए क्वेश्चन आएगा आपका, क्वेश्चन आएगा ये स्वर संधि पढ़ाएंगे जब आपको तो बताएंगे। स्वर संधि, संधि और समास में अंतर स्पष्ट करें। और भी क्वेश्चन दे देगा, संज्ञा के किसे कहते हैं तथा इसे भेदों को सोदाहरण लिखे। और भी क्वेश्चन दे सकते हैं आपको। वर्ण किसे कहते हैं, वर्ण के कितने भेद हैं और वर्णों के उच्चारण स्थान के बारे में कुछ क्वेश्चन है। ये आज का जो क्वेश्चन था बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार कंफर्म आने वाला है। अभी तक जो भी मैंने आप सभी को क्वेश्चन बताया इसमें आपका बहुत सारा क्वेश्चन पूछ चुका है और बहुत सारा क्वेश्चन पूछने वाला है, ठीक है। आज के लिए बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत अगला टॉपिक लेकर के। तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद। शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you.